jai shree ram दोस्तों, आज के इस ब्लॉग में आप लोगों का स्वागत है। दोस्तों, आज हम सब के लिए बहुत ही खास दिन है। आज जय shree ram जी का दिन है। वैसे तो हर दिन हम सब का shree ram जी के नाम के साथ शुरू होता है और shree ram जी के नाम के साथ ही ख़त्म होता है। आज ramlala जी का प्रतिमा का स्थापना पूरे प्राण प्रतिष्ठा और बहुत ही धूमधाम के साथ ayodhya के मंदिर में स्थापित किया गया है, जो हम लोगों के लिए बहुत ही सौभाग्य का बात है। सही मायने में आज हम सब के लिए दिवाली का दिन है। जब ram जी चौदह वर्ष बाद वनवास काट करके अपने घर को वापस आए थे, तब ram जी का बहुत ही धूमधाम से स्वागत किया गया था। आज फिर एक बार वैसा ही दिन हम सब के लिए वापस आया है। फिर से दिवाली मनाने का मौका आया है। श्री रामचंद्र जी का प्रतिमा का पूरे प्राण प्रतिष्ठा के साथ स्थापना किया गया है। इसी अवसर पे हम लोग अपने घर में दिया जला करके ram जी का स्वागत किए हैं। माननीय प्रधानमंत्री जी बोले थे कि इस अवसर पे हम सब भारतवासी अपने घर में दिया बाती करके ram जी का आने का स्वागत करें। तो इसीलिए मैं भी अपने घर में दिया बाती करके ram जी के प्रतिमा का स्थापना होने के अवसर में अपने घर में दिया बाती करके दिवाली के तरह मनाई हूँ। Ayodhya में ram mandir बनने और ram जी की प्रतिमा का स्थापना होने का इंतज़ार बरसों से सबको था, तो आज वही अवसर सबको मिला है देखने को कि ram Ayodhya में ram mandir भी बन गया और ram जी का पूरे प्राण प्रतिष्ठा के साथ मूर्ति का भी स्थापना हो गया है। हम लोगों के लिए बहुत ही सौभाग्य का बात है कि हम लोग इस क्षण का भागीदारी बने हैं कि हम लोगों के हम लोगों का बहुत ही खुशनसीबी का बात है कि हम लोगों के टाइम में हम लोग जिस काल में हैं उस काल में ram जी की मंदिर भी बन गया और ram जी के पूरे प्राण प्रतिष्ठा के साथ उनके प्रतिमा का स्थापना भी हो गया है। मैं यहाँ पे प्रियम को अपने गोदी में लेकर के दिया बाती की हूँ और प्रियम को बोल रही हूँ कि भगवान जी को प्रणाम करो और भगवान जी से आशीर्वाद लो और भगवान जी को बोलो बोलो कि हे भगवान जी, हे ram जी, हम लोगों का दिन बहुत अच्छा जाए, हम लोग बहुत हम लोग का पूरा परिवार बहुत ही खुश रहे, आप अपना आशीर्वाद हम लोगों के ऊपर हमेशा ही बनाए रखें। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का बहुत बहुत धन्यवाद है कि उनके सरकार में ram mandir बना और ram जी के प्रतिमा का प्राण प्रतिष्ठा के साथ स्थापना हुआ। बहुत बहुत धन्यवाद है जो उनके सरकार में हम लोगों को ये दिन देखने का मौका मिला।
दारुणं नवकञ्ज लोचन कंज मुख कर कंज पद कंजारुणं कंदर्प गणित अमित छवि नवनील नीरद सुंदर
अगर आप लोगों को मेरा वीडियो अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप लोगों के ऊपर भी श्री रामचंद्र जी का आशीर्वाद हमेशा बना रहे। धन्यवाद।